नमस्कार दोस्तों मैं जो सिल्या सत्वप्रगास RBS Classes दी परिच्छा गुरु में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ मित्रों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि लेकपाल की नई परिच्छा लेकपाल जो है उसका नया डेट आयोग ने जारी कर दिया UPSS ने अभी जो 19 जुन था वो किसी अपरिहार कारणों से बस लिखा है कि वो नया डेट आया है तो देखें नई तारीक एक लेकपाल की जो समय था उस समय को और समय मिल गया कहा जाता है समय एक नियत आपको दिया अच्छी है कोई बात नहीं आयोग का डिश्जन है जो आयोग ने लिया कुछ अपरिहार कारणों से आप एकदम महनत दमकसी करिए और एकदम जीजान से और अच्छा है टाइम मिल गया है कोई बात नहीं है यहां लेटर देखिए मैंने आयोग का लेटर लिखा है सीधे उ सुचना संख्या साथ दस यह पूरा देते हुए दिनांक इतने को ग्राण करके इसमें क्या था मित्रों की जो 21 जून को आपका जो 19 जून को आपकी डेट थी समझिए इसमें जो चीजे चेंजिंग हुए बस वही चीज़ आप लोग ध्यान से देखिए ठीक तो यहां पर लिखा है कि देखे 19 जून दो हजार बाइस को किया जाना था जो आप लोगों का डेट था 19 जून दो हजार बाइस 19 जून इसको जर आज देख लिजे रंग 19 जून 19 जून दो हजार बाइस ब्लैक 19 19 जून दो हजार बाइस को आपका निरधार था वह परिच्छा परिहार काड़ों से अस्तवित कर दिया गया है बस यही लिखा है परिहार काड़ों से और अब यह परिच्छा नया डेट जो 19 जून का था यह नया डेट चला गया 24 जुलाई 2022 22 माने सीधा सीधा मोटा मोटा आप लोग ऐसे समझिए कि जो मेजर चीज है ओनीज जून 2022 का जो अब नया डेट आया है और नया डेट किना आया है 24 जुलाई 24 जुलाई को आ गया है मित्रों ध्यान देजिए का 24 जुलाई 2022 को नया डेट लागू हुआ है नया डेट आयोग ने जारी किया है ध्यान से देख लिजिए फिर से ओनीज जुन वाली जो परिच्छा थी वो चली गई 24 जुलाई 2022 को अब परिहार काड़ों से ये आयोग का लेटर यहां पर दिया गया है साथ ही एक पूर्ती निरिच्छक परिच्छा थी उसका भी डेट यहां पर दिया है कि वो अभी डेट क्या था जो पहले कुछ और था वो अब कुछ और हो गया है एक पूर्ती निरिच्छक परिच्छा थी उसके लिए भी यह चीत था लेकिन हम लेकपाल पर फोकस करेंगे जो हमारा में चीज है तो लेकपाल की परिच्छा 19 जून वाली अस्थगित होकर आयोग ने नया डेट जारी किया है अपर हार काड़ों से तो अभी जो आप जुलाई दो हजार बाइस को दो हजार बाइस को यह आयोग यह आयोग का लेटर आपके सामने आपको दिख रहा है यहां पर इस परस्त लिखा है कि अपर हारे कारणों को दृष्टिगत प्रस्नगत विज्यापन संक्या के लिखित परिच्छा 19 जून दो हजार बाइस से जो परिच्छा थी वो चली गई है 24 जुलाई दो हजार बाइस को तो मित्रों जब समय मिल गया है कोई बात नहीं आयोग का कुछ डिसिजन था उन्होंने कुछ डिसिजन सोच के दिया तो मैं उमीद मैं बार बार यही कहता हूं कि उमीद वक्त का सबसे बड़ा सहारा है मि को सफलता मिलेगी समय समय को चाहिए कहा जाता है नहीं समय समय मांग रहा है तो समय अगर समय बढ़ाया गया है तो कहीं नहीं कहीं उसको पॉस्टिवली लीजिए अब आगे की परिच्छा 24 जुलाई को जो होगा उसके लिए एक दम कटिपद्ध हो जाईए और बीस क्लास उने यूपी ट्रिपल सी ने जारी किया है वो 24 जुलाई नई डेट ध्यान रखेगा नई तारिक नई तारिक जो पड़ी है वो 24 जुलाई 24 जुलाई 2022 को यह डेट गया है जो 19 जुन 2022 था ठीक है तो नेक्स सूचना के लिए कुछ बहतर मिलेगे और उमीद रखिए उमीद उमीद ऐसे ही पूरी हर चीज कायम रहती है और मेहनत करिए जरूर आपको सफलता मिलेगा आईस्वर करेंगे प्रभु हर्मान जी की पा रहेगी और आपके गौड की रहेगी अल्ला की रहेगी जो भी है सब की क्रिपा आपके उपर रहेगी बस सरते मेहनत से एकदम जीजान लगा दीजिए मित्रो आर्वियस क्लासिज दी परिच्छा गूँ की बहतरीन यूपी के नंबर वन टीम अगर आपके साथ लगी ह तो आपको सफलता दिला के ही छोड़ा जाएगा और पूरी कटि बद्ध अप्रति पल आपके साथ खड़ा रहेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ बहतर लेकर आएंगे तक तक के लिए मैं विदा ले रहा हूं जै हिन जै भारत नमस्कार जै हिन जै भारत